नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UPSSSC VDO RE-EXAM 2022 के लिए eVIDYA का प्रैक्टिस सेट सातवां लेकर आया हूं और इस प्रैक्टिस सेट के भाग थर्ड Samanya jankari के 50 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे दोस्तों इस क्लास में। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज के इस क्लास के क्वेश्चन नंबर 101 से। क्वेश्चन नंबर 101 है, केंद्र सरकार ने भारतीय जीवन बीमा निगम कंपनी में ऑटोमेटिक मार्ग से कितने प्रतिशत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश सीमा की 26 फरवरी 2022 को मंजूरी प्रदान की है? तो दोस्तों आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों, 20% इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102, केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने दिल्ली विश्वविद्यालय के कौन से दीक्षांत समारोह को 26 फरवरी 2022 को संबोधित किया है? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, 98 यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 103 है, 4 फरवरी 2022 को पंडित भीमसेन जोशी की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सौवीं जयंती मनाई गई है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104 है, निम्नलिखित में से किस राज्य में फरवरी 2022 में मरु महोत्सव मनाया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए, राजस्थान में इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105, स्पितुक गस्टर फेस्टिवल जनवरी 2022 में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में मनाया गया है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, लद्दाख में मनाया गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106, केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने किस स्थान पर मिट्टी के कुल्हड़ों से बने महात्मा गांधी के भित्ति चित्र का अनावरण 30 जनवरी 2022 को किया है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन बी, अहमदाबाद गुजरात में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107, तोरगिया महोत्सव 30 जनवरी से 2 फरवरी 2022 को किस राज्य में मनाया गया है? तो दोस्तों आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108, निम्नलिखित में से किन दो राज्यों ने 20 फरवरी 2022 को अपना 36वां स्थापना दिवस मनाया है? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा, दूस-, दूसरा और तीसरा, Mizoram, Arunachal Pradesh. Next question, question number 109, Bharat के राष्ट्रपति से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है, आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, वह दोनों सदनों की चर्चा में भाग लेता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110, संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत संघ की कार्यपालिका शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होती हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, अनुच्छेद 53 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111 है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, सुबंधु कादम्बरी यहाँ पे सुमेलित नहीं है क्योंकि कादम्बरी बाणभट्ट की रचना है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112, नटराज की प्रसिद्ध कांस्य की मूर्ति एक उत्कृष्ट उदाहरण है, किसका उदाहरण है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो नटराज की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति चोल स्थापत्य कला का उत्कृष्ट उदाहरण है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी गयासुद्दीन तुगलक, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण प्रारंभ करवाया, किंतु इसका निर्माण कार्य इल्तुतमिश के समय में पूरा हुआ। फिरोज तुगलक ने इस मीनार की चौथी मंजिल का निर्माण करवाया था, क्योंकि, क्योंकि बिजली गिरने के कारण चौथी मीनार क्षतिग्रस्त हो गई थी। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114, निम्नलिखित में से भक्ति संतों का सही तैथिक कालानुक्रम अनुक्रम चुनिए। तो राइट आंसर यहाँ पे फर्स्ट हो जाएगा, कबीर, गुरु नानक, चैतन्य, मीराबाई, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। भक्ति संतों का सही कालक्रम इस प्रकार है, कबीर 1440 से 1510, सिकंदर लोदी के समकालीन थे, गुरु नानक 1469 से 1538, एकेश्वरवाद और मानवतावाद प्रेमी थे, इन्होंने पंजाब में सिख धर्म की नींव डाली। चैतन्य 1486 से 1533, इनका वास्तविक नाम विशंभर था, इनका जन्म बंगाल के नवद्वीप या नदिया में हुआ था। मीराबाई 1498 से 1546, ये मेड़ता के राजा रत्न सिंह की इकलौती संतान थी। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन के अतिरिक्त आपको जानकारी मिल जाती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115, निम्नलिखित सूफी शाखाओं में से किस एक में संगीत निषिद्ध है? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा, नक्शबंदिया यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नक्शबंदी सिलसिले की स्थापना 14वीं सदी में ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद ने की थी, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित कीजिए तथा दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ए का 1, बी का 2, सी का 3 और डी का 4, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117, राउरकेला इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क की आपूर्ति होती है। तो राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा, क्योंझर से होती है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, शिव समुद्रम केरल, यहाँ पे सुमेलित नहीं है। शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कर्नाटक के शिव समुद्रम प्रपात पर स्थापित की गई है, तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 119, उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, 38 डिग्री उत्तरी अक्षांश। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120, निम्नलिखित में से कौन सी धारा ठंडी नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ब्राजील धारा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121 है, खट्टे दूध के उत्पादों में कौन सा अम्ल होता है? तो खट्टे दूध के उत्पादों में लैक्टिक अम्ल होता है, तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा, लैक्टिक अम्ल है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122 है, अबिंदुकता एक बीमारी है, आपको बताना है। तो दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, आंखों की है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122, निम्नलिखित में से कौन सा पीत क्रांत से संबंधित है? तो पीत क्रांत से संबंधित ऑप्शन, ऑप्शन डी हो जाएगा, तिलहन उत्पादन यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 124 है, पत्र स्वर्ण का अर्थ है, आपको बताना है पत्र स्वर्ण का अर्थ इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का विशेष आहरण अधिकार, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125 है, भारत का लगभग 30% क्षेत्र किन तीन राज्यों से समाहित है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, राजस्थान, मध्य प्रदेश एवं महाराष्ट्र, इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126, बुलंदी बाग प्राचीन स्थान था, तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पाटलिपुत्र का। बुलंदी बाग नामक प्राचीन स्थल मगध के समीप स्थित पाटलिपुत्र के लिए किया जाता है। यहाँ पर हुए उत्खनन में कुम्रहार एवं बुलंदी बाग से पाटलिपुत्र से संबंधित अभिलेखीय साक्ष्य मिले हैं, तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127, निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित है, आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, राजगीर अशोक की राजधानी थी, तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। और लोथल, लोथल गुजरात, यहाँ पर सिंधु सभ्यता के समय का प्राचीन गोदीवाड़ा मिलता है। सारनाथ उत्तर प्रदेश में गौतम बुद्ध ने प्रथम उपदेश दिया था। नालंदा बिहार गौतम बौद्ध का महान केंद्र था और राजगीर अशोक के समय में मुख्य राजधानी नहीं थी, तो यहाँ पे राइट आंसर थर्ड हो जाएगा।
ऑप्शन सी पहला, दूसरा और चौथा। तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा पहला, दूसरा, चौथा। पहला, दूसरा, पहला, दूसरा और चौथा, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान सबसे पहले सत्याग्रह किसने किया था? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, महात्मा गांधी ने। यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। सत्याग्रह का शाब्दिक अर्थ होता है सत्य को मानकर किसी वस्तु के लिए आग्रह करना अथवा सत्य और अहिंसा से उत्पन्न होने वाला बल। महात्मा गांधी ने भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान 1917 ईस्वी में चंपारण, बिहार से सत्याग्रह प्रारंभ किया था। तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 129 है, जर्मनी ने किस देश के विरुद्ध 22 जून 1941 को ऑपरेशन बारबरोसा प्रारंभ किया? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सोवियत संघ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 130, अफ्रीका का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट किलिमंजारो अवस्थित है, कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, तंजानिया में स्थित है। किलिमंजारो दक्षिण अफ्रीका का अवशिष्ट पर्वत है जो कीबो, मावेंजी और शिरा से मिल मिलकर बना है, जो तंजानिया के उत्तरी पूर्वी तट पर स्थित है। यह अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है जिसकी ऊंचाई 5895 मीटर है। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131, निम्नांकित में से कौन सुमेलित नहीं है, आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा, डाउन्स उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, ऑप्शन ए सुमेलित नहीं है, क्योंकि जो डाउन्स घास का मैदान दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया के शीतोष्ण कटिबंध में पाया जाता है, और जबकि विकल्प में इसे कटिबंधीय घास का मैदान बताया गया है, जो कि गलत दिया गया है दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132, वायुमंडलीय दाब को मापने में किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो वायुमंडलीय दाब को मापने में बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। हाइग्रोमीटर से वायु की जलवाष्प या आर्द्रता मापी जाती है, हाइग्रोमीटर से। मैनोमीटर से गैसों का दाब मापा जाता है, मैनोमीटर से ध्यान रखिएगा। और हाइड्रोमीटर से द्रवों का आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है। तो इन सभी ऑप्शंस को ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 133, जो पौधे नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो नमक युक्त मिट्टी में उगने वाले पौधे हाइलोफाइट के नाम से जाने जाते हैं। मरुस्थलीय क्षेत्रों में उगने वाले पौधों को जीरोफाइट कहा जाता है। जल में उगने वाले पौधों को जलोद्भिद के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, halophyte. Next question, question number 134, निम्नलिखित में विपणन संस्था कौन सी है?
तो यहाँ पे राइट आंसर सेल विपणन संस्था है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135, जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से एक में से किस एक संघ राज्य क्षेत्र की आबादी न्यूनतम है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, लक्षद्वीप सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 136, जनगणना 2011 के अनुसार महिला साक्षरता दर में कितने प्रतिशत की दस की वृद्धि हुई है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी है, ग्यारह दशमलव सात नौ प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस, जिस प्रकार अमरनाथ गुफाओं का संबंध जम्मू और कश्मीर से है, उसी प्रकार एलोरा की गुफाओं का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, औरंगाबाद से है। जिस प्रकार अमरनाथ की गुफाओं गुफाएं शैव धर्म से संबंधित हैं, भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित हैं, उसी प्रकार राष्ट्रकूट राजाओं द्वारा सातवीं नौवीं शताब्दी के बीच निर्मित की गई एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित हैं। एलोरा की गुफाएं बौद्ध, हिंदू, जैन तीनों धर्मों से संबंधित हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138 है, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला साहित्यकार है, आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, आशा पूर्णा देवी, इसका सही जवाब हो जाएगा। देश की मान्यता प्राप्त किसी भी भारतीय भाषा के प्रतिष्ठित साहित्यकार द्वारा किए गए उत्कृष्ट योगदान हेतु भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार दिए जाते हैं। यह पुरस्कार सन 1965 से दिए जाते हैं। आशा पूर्णा देवी को प्रथम महिला लेखिका का ज्ञानपीठ पुरस्कार उनकी कृति प्रथम प्रतिश्रुति के लिए वर्ष 1976 में दिया गया, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, निम्नलिखित नृत्य शैलियों में से किसका उद्गम पूर्व भारत से है? तो मणिपुर नृत्य जो कि मणिपुर का नृत्य है वह पूर्वी भारत का नृत्य है। कथकली, कुचिपुड़ी तथा भरतनाट्यम दक्षिण भारतीय नृत्य है। कथकली केरल का, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का और भरतनाट्यम तमिलनाडु राज्य का नृत्य है दोस्तों। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 140, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पे, अंटार्कटिका स्टडी सेंटर बंगलुरु यहाँ पे सुमेलित नहीं है। अंटार्कटिका स्टडी सेंटर, अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र वास्को डी गामा गोवा में स्थित है। यह भारत की प्रथम ध्रुवीय अनुसंधान प्रयोगशाला है जिसे उन्नीस सौ अट्ठानवे में स्वायत्त संस्था का दर्जा दिया गया। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था गोवा तथा नई दिल्ली में भारतीय राष्ट्र समुद्र सूचना सेवा केंद्र बंगलौर कर्नाटक में तथा राष्ट्रीय समुद्र प्रौद्योगिकी संस्थान चेन्नई मद्रास में स्थापित है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 141 है, लठमार होली मनाई जाती है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर क्या हो जाएगा। लठमार होली बरसाना में मनाई जाती है, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 142 है, हरिदास जयंती प्रतिवर्ष मनाई जाती है, कब मनाई जाती है? तो हरिदास जयंती प्रतिवर्ष वृंदावन में मनाई जाती है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 143 है, चरकुला प्रमुख लोक नृत्य है, आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो चरकुला लोक नृत्य ब्रज भूमि से संबंधित है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144, उत्तर प्रदेश में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर अधिकतम थी। तो उत्तर प्रदेश में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर वर्ष 1991 से 2001 में अधिकतम थी, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 145, जनगणना वर्ष 2011 के अनुसार निम्न कथनों में से कौन से सही है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी, पहला और तीसरा। पहला न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती है और तीसरा न्यूनतम जनसंख्या जनघनत्व वाला जिला ललितपुर है। तो पहला और तीसरा दोनों ऑप्शन राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 146, डेस्कटॉप पर दिखने वाली स्मॉल पिक्चर को कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों? तो डेस्कटॉप पर दिखने वाली स्मॉल पिक्चर को आइकन कहते हैं, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 147, निम्न में से कौन स्लाइड ट्रांजिशन इफेक्ट है, आपको बताना है। तो डिजॉल्व स्लाइड ट्रांजिशन इफेक्ट है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, डिजॉल्व। क्वेश्चन नंबर 148, स्टार्ट मेनू को ओपन करने के लिए क्या शॉर्टकट होता है? तो स्टार्ट मेनू को ओपन करने के लिए शॉर्टकट कीज विंडो की अथवा कंट्रोल प्लस ई एस सी होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है, ए और बी दोनों, विंडो की दबाएं या कंट्रोल प्लस स्कैप ई एस सी दबाएं, तो दोनों ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 149, सबसे कॉमन इनपुट डिवाइसेस आपको बतानी है कौन सी है दिए गए ऑप्शंस में से। तो सबसे कॉमन इनपुट डिवाइसेस कीबोर्ड तथा माउस है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, कीबोर्ड तथा माउस। अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 150, इंटरनेट है, आपको बताना है दोस्तों इंटरनेट क्या है। तो इंटरनेट एक complex, complex system, decentralised system, dynamic system और नेटवर्कों का नेटवर्क है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।